दोस्तों, आज से श्राद्ध पक्ष स्टार्ट हो चुके हैं और ये जो श्राद्ध पक्ष है इसमें हम अपने पितरों के लिए पिंडदान करते हैं, तर्पण करते हैं, ताकि हमारे जो पितर हैं उनकी आत्मा को शांति मिले और वो हमें ब्लेस करें। तो आप भी पंद्रह दिन के अंदर जो भी आपके पूर्वज हैं, पितर हैं, उनको खुश करने के लिए, उनको उनको आत्मिक शांति देने के लिए श्राद्ध पक्ष में जो भी पूजा पाठ होती है उसको करवा सकते हैं। और इसके लिए हमारे दिल्ली के आसपास अगर हम देखें तो गढ़गंगा आपके बहुत पास पड़ता है, बाकी आप हरिद्वार में भी करा सकते हैं, गया में भी करा सकते हैं, और भी बहुत सारी जगह है जहाँ पर आप श्राद्ध पक्ष जो है वो प्रॉपर तरीके से करवा सकते हैं। तो आज का टॉपिक लेते हैं। आज का जो टॉपिक है वो तीन अर्था हाउसेस के ऊपर है, यानी तीन ऐसे हाउसेस जो हमें वेल्थ देते हैं, पैसा देते हैं। इन तीन घरों में जब कोई प्लेनेट बैठता है और जब उसकी दशा चलती है तो हमें मॉनेटरी गेन होता है। और ये जो तीन हाउसेज हैं इनके लॉर्ड्स कहीं भी आपके बर्थ चार्ट में प्लेस्ड है और जब इनकी दशा चलती है तब भी आपको मॉनेटरी गेन होता है। कई बार मॉनेटरी गेन ज़्यादा होता है, कई बार मॉनेटरी गेन कम होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करते हैं तो जो तीन अर्था हाउसेज हैं वो हैं आपके सिक्स्थ हाउस, टेंथ हाउस और सेकंड हाउस, यानी सेकंड हाउस, सिक्स्थ हाउस और टेंथ हाउस। सेकंड हाउस का संबंध वैल्यू एंड वेल्थ से है, पैसे से है। तो सेकंड हाउस में अगर कोई प्लेनेट बैठा हुआ है, उसकी दशा चल रही है, तो आपको मॉनेटरी गेन हो सकता है। सिक्स्थ हाउस का संबंध जॉब से है, काम धंधे से है। जो भी आप डेली का काम धंधा करते हैं, मार्केट में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, मीटिंग करते हैं और कई बार नेगोशिएशन भी करते हैं, तो जो भी आपका गेन है, जितना भी गेन हो रहा है वो सिक्स्थ हाउस के थ्रू आपको होता है। इसलिए सेवेंथ हाउस जो है वो नेगोशिएशन का हाउस माना जाता है। तो सिक्स्थ हाउस यानी डेली का काम, डेली की जॉब, कहीं आप काम करते हैं, जॉब कर रहे हैं तो पैसा तो आपको मिलेगा। किसी भी अगर आप सर्विस में हैं, कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं तब भी आपको पैसा मिलेगा। और टेंथ हाउस जो है वो आपके करियर का हाउस माना जाता है। कोई भी आपका बिजनेस है, कोई भी आपने करियर चूज किया है, जब आप उन सब चीज़ों को करते हैं तब भी आपको मॉनेटरी गेन होता है। अब बात ये आती है जो सिक्स्थ हाउस है वो तो कर्जे का भी हाउस है, तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि कर्जे के हाउस में अगर कोई प्लेनेट बैठता है और उसकी दशा चल रही है तो आपको मॉनेटरी गेन होगा। देखिए, मॉनेटरी गेन आपको होगा चाहे वो कर्जे के थ्रू ही हो। अगर आप किसी बैंक से पैसे लेते हैं, किसी से पैसा उधार लेते हैं, तब भी तो आपको मॉनेटरी गेन होता है। अब वो बात अलग है कि उस पैसे का आपने क्या किया।
लेकिन जो कर्जा आपको मिलता है वो सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड के थ्रू मिलता है या सिक्स्थ हाउस में बैठे हुए प्लैनेट्स के थ्रू मिलता है। जैसे सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड फोर्थ हाउस में है तो कई बार आप अपना घर बनाने के लिए कर्जा लेते हैं। सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड की दशा चल रही है, घर बन रहा है और उसके लिए आपने लोन ले लिया। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड टेंथ हाउस में है तो काम धंधे के लिए आप कर्जा ले लेते हैं। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड सेकंड हाउस में है तो कोई भी कीमती सामान खरीदने के लिए कई बार आप कर्जा ले लेते हैं, जैसे गोल्ड हो गया। तो ये जो तीन हाउसेज हैं, सेकंड हाउस, सिक्स्थ हाउस और टेंथ हाउस, इनको अर्था हाउसेज माना जाता है। और इन अर्था हाउसेज के जो लॉर्ड्स हैं, अगर उनकी प्लेसमेंट अच्छी जगह होती है, जैसे केंद्र भाव में अगर प्लेसमेंट है, या सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर सेकंड हाउस में ही है, या सेकंड हाउस का लॉर्ड मान लेते हैं कि आपका इलेवेंथ हाउस में है, या टेंथ हाउस में है, या फिफ्थ हाउस में है, या नाइन्थ हाउस में है, या फर्स्ट हाउस में है, यानी केंद्र और त्रिकोण भाव में जब इसकी प्लेसमेंट होगी और इसकी दशा चलेगी तब आपको मॉनेटरी गेन होगा। वैसे ही सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड, जब सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड की दशा चलती है, सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड इलेवेंथ हाउस में है, टेंथ हाउस में है, फोर्थ हाउस में है, सेकंड हाउस में है, उसकी दशा चल रही है तो आपको मॉनेटरी गेन होगा। टेंथ हाउस का लॉर्ड अगर सेकंड हाउस में है, इलेवेंथ हाउस में है, केंद्र भाव में कहीं भी प्लेस्ड है और उसकी दशा चलती है तो आपको मॉनेटरी गेन होगा। वैसे ही कोई भी प्लेनेट जब सिक्स्थ हाउस में, टेंथ हाउस में या सेकंड हाउस में उसकी प्लेसमेंट होती है तो ये आपको मॉनेटरी गेन करवाते हैं। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया तीन अर्था हाउसेज के बारे में। जब ये आपकी कुंडली में एक्टिवेट होते हैं तो आपको मॉनेटरी गेन करवाते हैं और जब इनकी दशा चलती है तब भी आप मॉनेटरी गेन करते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने बर्थ चार्ट के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.